आज के समय में बॉलिवुड से ज्यादा साउथ की फिल्मों का क्रेज बढ़ता जा रहा है। खास कर क्राइम थ्रिलर और सस्पिंस फिल्मों को लेकर दर्शकों में खासा उत्साह है। साउथ की फिल्मों की कहानिया हट कर होती हैं जो हर किसी को बांध कर रख देती हैं और अच्छी बात ये है कि इन फिल्मों के हिंदी वर्जन भी OTT पर उपलब्ध हैं तो चलिए आपको बताते हैं कुछ बहतरीन तमिल क्राइम थ्रिलर फिल्मों के बारे में जिन्हें आप ह जगह से हिल नहीं पाएंगे नेत्रिकन का हिंदी वर्जन डिजनी प्लस हॉट स्टार पर उपलब्ध है अगर आपको सस्पिंस और थ्रिल पसंद है तो ये फिल्म आपके लिए ही है दूसरे नंबर पर द्रुवंगल पतिनारु फिल्म है जो साल 2016 में आई साइकोलोजिकल त्रिलर दमदार कहानी और सस्पिंस के लिए मशूर है इसमें पूजा देवरिया नासर और रह्मान जैसे दमदार कलाकार नजर आये थे फिल्म का सस्पिंस ऐसा है कि आपका दिमाग चक्रा जाएगा इसे देखकर आपको एहसास होगा कि साउत की फिल्में अपनी कहानियो के लिए क्यों जानी जाती है तीसरे नंबर पर बीते साल रिलीज हुई फिल्म ओ माई डॉग है जिसे रामकुमार बालकृष्णन ने डायरेक्ट किया था फिल्म में हरीश कल्यान और इंदुजा रविचंदरन अहम किरदारों में है ये एक शांदार सस्पिंस थ्रिलर फ पहाया है फिल्म की कहानी अन्याय के खिलाफ एक इनसान के संघर्ष पर आधारित है जैम रवी की एक्टिंग इतनी दमदार है कि आप उनके फैन बन जाएंगे ये फिल्म इतनी ग्रिपिंग है कि एक बार देखना शुरू करेंगे तो खत्म करके ही उठेंगे पांचवे अगर आप सस्पिंस और थ्रिल के फैन हैं तो ये फिल्म आपके लिए है ये एक CID आफिसर की कहानी है जो अपनी लापता बहन की तलाश करता है इस दोरान वो किस तरह केस को सॉल्व करता है यही फिल्म की पूरी कहानी है रच्टंद आपको शुरू से अंत तक जोड़े रखेगी तो ये थी कुछ शांदार तमिल क्राइम थ्रिलर फिल्मे जिन्हें आप OTT प्लेटफॉर्म पर हिंदी में देख सकते हैं अगर आपको सस्पिंस थ्रिल और दमदार कहानिया पसंद हैं तो इन फिल्मों को मिस्स मत कीजिए